दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लाए हैं कुछ ऐसे ट्रांसपोर्टेशन मीडियम जो कि हो सकता है आपने इससे पहले ना देखे हों। कुछ ऐसे ट्रांसपोर्टेशन मीडियम जिनका इस्तेमाल आप पर्सनल ट्रांसपोर्टेशन के लिए कर सकते हैं। तो शुरुआत करते हैं कुछ ऐसे gadgets की जहां पर आपको मिलेगी बेहतरीन से बेहतरीन technology और आपको काफी ज्यादा एंटरटेन करेंगे ये गैजेट। तो जानने के लिए वीडियो को एकदम लास्ट तक देखते रहिएगा, लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलेगा। और साथ ही हमें कमेंट करके बताएगा कि आप किस तरीके की वीडियो सीरीज और भी देखना चाहते हैं, जैसे कि toy gadget, computer gadget, laptop gadget या फिर बहुत सारी ऐसी कैटेगरीज हैं जिनका नाम आप हमें कमेंट कर सकते हैं, जिस भी पर हम आपको अगली वीडियो लाने की कोशिश करेंगे। Number 8, ninebot S Max. दोस्तों पर्सनल ट्रांसपोर्टेशन के लिए छोटे छोटे ई स्कूटर्स काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन माने जाते हैं क्योंकि ये इलेक्ट्रिक ऑपरेटेड होते हैं, जिनसे पॉल्यूशन वगैरह का भी चक्कर नहीं होता, जिससे कि आप बहुत कम खर्चे में आसपास जा सकते हैं। तो दोस्तों ये गैजेट भी कुछ ऐसा ही रहता है जो कि एक तरीके का ऐसा इलेक्ट्रिक स्कूटर होगा जिसका इस्तेमाल आप अलग अलग तरीके से काफ़ी जगह पर कर सकते हैं। दोस्तों ये एक आपके लिए इलेक्ट्रिक स्कूटर की तरह काम करेगा ही, साथ ही अगर आप चाहें तो इसकी मोटर को एक कार के साथ भी अटैच करके एक छोटी सी कार बना सकते हैं जिसमें कि कंफर्टेबली बैठ के आप कहीं भी सफर कर पाएं। इसमें आपको एक पावरफुल मोटर दे रखी होती है जो कि 37 किलोमीटर पर आवर की स्पीड में कहीं भी जा सकती है। साथ ही इसकी सिंगल चार्ज पर रेंज लगभग 25 किलोमीटर की होती है, जिससे कि आप आसानी से आसपास कहीं भी जा सकते हैं। तो कमाल का रहता है ये गैजेट जो कि आपको हाईटेक technology के साथ आपको एक ऐसा छोटा सा पर्सनल ट्रांसपोर्टेशन मीडियम अवेलेबल करा देगा, जिससे कि आसपास में जाना काफी ज्यादा ईजी हो जाएगा। Number 7, Lefeet C1 water scooter. दोस्तों अगर आप पानी के अंदर मज़े करना चाहते हैं या फिर डाइव करना चाहते हैं तो कहीं ना कहीं स्विमिंग आना आपके लिए काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होता है, जिससे कि आप एक जगह से दूसरी जगह तक जा सके। लेकिन दोस्तों अगर आपको स्विमिंग नहीं आती है तब आप क्या करेंगे? तो ऐसी सिचुएशन के लिए बनाया गया है खासतौर पर यह गैजेट जो कि एक ऐसा अंडर वाटर स्कूटर होता है जिसका इस्तेमाल करके आप पानी के अंदर कहीं भी जा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, ये कुछ ऐसा ही गैजेट रहेगा जो कि खासतौर पर डाइवर्स के लिए बनाया गया है, जिनको स्विमिंग नहीं आती है वो आसानी से इसका इस्तेमाल करके पानी के अंदर यहाँ वहाँ कहीं भी घूमने जा सकते हैं। दोस्तों ये एक ऐसा छोटा सा स्कूटर होगा जहाँ पर दो छोटे छोटे प्रोपेलर्स लगे होते हैं जिसकी मदद से ये काम आसान हो जाता है। बस आपको नॉर्मल स्कूटर की तरह ही हैंडल घुमाना होगा, जिसके बाद आपको डायरेक्शन खुद ब खुद मिलती हुई चली जाएगी। साथ ही दोस्तों इसमें आप अपने कैमरास वगैरह को भी फिट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको छोटे छोटे माउंट्स दे रखे होते हैं जो कि खासतौर पर अंडर वाटर फोटोग्राफी के लिए बनाए गए हैं। तो अगर आप भी अब की बार गर्मी की छुट्टियों में डाइविंग का मजा लेना चाहते हैं तो इस तरीके के गैजेट की मदद से ये काम बेहद आसान हो जाएगा। Number 6, snow velomobile. दोस्तों बच्चे छोटी छोटी कार्स में काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टेड होते हैं जिन्हें कि चलाना उन्हें बेहद पसंद होता है। तो अगर आप भी अपने बच्चों को एक ऐसा ही गिफ्ट देना चाहते हैं जो कि थोड़ा सा रियलिस्टिक टाइप का रहे तो उन्हें इस तरीके की गाड़ी गिफ्ट कर सकते हैं। दोस्तों ये एकदम अलग सी डिज़ाइन की एक ऐसी कार्ट होती है जो कि खास तौर पर बच्चों के लिए ही बनाई गई है। इसमें आपको वो सारे कंट्रोल्स देखने को मिल जाते हैं जो कि बच्चों के हिसाब से काफ़ी सेफ रहेंगे। इसमें एक छोटा सा हैंडल दे रखा होता है जिसे कि ऑपरेट करके इसमें डायरेक्शन दी जा सकती है। साथ ही ऊपर से भी पूरी तरीके से पैक हो जाती है जो कि सेफ्टी के लिहाज से काफ़ी ज़्यादा बेहतर माना जाता है। हालांकि यहाँ पर रेंज ज़्यादा नहीं होती है, लेकिन इसकी टॉप स्पीड लगभग 60 किलोमीटर पर आवर की होती है जो कि काफ़ी ज़्यादा मानी जा सकती है। तो अगर आपके बच्चों को इस तरीके की छोटी छोटी कार्स पसंद हो जिनमें कि वो बैठकर सफर करना चाहें तो ये गैजेट भी उनके लिए एक बेहतरीन गिफ्ट ऑप्शन रहेगा।
नंबर 5, विस्कोरा। दोस्तों आपने सुना होगा कि बहुत जल्द फ्यूचर में कुछ ऐसी गाड़ियां आने वाली हैं जो कि हवा में उड़ सकती हैं। तो ये ट्रांसपोर्टेशन मीडियम भी कुछ ऐसा ही होने वाला है जो कि एक तरीके की ऐसी एयर टैक्सी रहेगी जिसका इस्तेमाल आप एक पर्सनल ट्रांसपोर्टेशन के तौर पर कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा आजकल आपने देखा होगा कि बड़े बड़े शहरों में ट्रैफिक होता है और ट्रांसपोर्टेशन मीडियम की कमी होती है, लेकिन अगर इस तरीके की चीज़ें आ जाती हैं मार्केट में तो काफ़ी ज़्यादा आसान किया जा सकता है ट्रांसपोर्टेशन को। इस तरीके की एयर टैक्सी की मदद से आसानी से बिना रनवे के ही उड़ान भरी जा सकती है। साथ ही आप जहां चाहें एग्जैक्ट वहीं पर लैंडिंग कर सकते हैं। इसमें आपको मल्टीपल प्रोपेलर्स दे रखे होते हैं जो कि वर्टिकली टेक ऑफ और लैंडिंग कर सकते हैं। ये एक पूरी तरीके से इलेक्ट्रिक व्हीकल होता है जहां पर किसी भी तरीके की फ्यूल का इस्तेमाल नहीं किया जाता। तो काफी कमाल की चीज रहती है। यहां पर आपको लगभग सिंगल चार्ज पर 40 किलोमीटर तक की रेंज देखने को मिल जाएगी, यानी कि 40 किलोमीटर की रेंज में आप कहीं भी ले जा सकते हैं इस एयर टैक्सी को। तो कमाल का लगा है ना ये गैजेट, तो इसके लिए दोस्तों एक लाइक तो मिलना ही चाहिए। Number 4, in bicycle trailer. दोस्तों अगर आपको आसपास कहीं भी जाना हो तो साइकिल से बेहतर आपके लिए कोई मीडियम नहीं हो सकता, लेकिन साइकिल में एक प्रॉब्लम ये हो जाती है कि उसमें सामान रखने की जगह नहीं होती। तो ऐसी सिचुएशन में आप ट्राई करके देख सकते हैं इस तरीके के गैजेट को, जो कि एक ऐसा ट्रेलर होता है जो कि खासतौर पर साइकिल से अटैच करने के लिए बनाया गया है। दोस्तों इसे आप बहुत ही ईजिली सिंपल सी स्टेप में अपने बाइसिकल के साथ अटैच कर सकते हैं, जिसके बाद आपको सामान रखने की अच्छी खासी जगह मिल जाती है। साथ ही अगर आप चाहें तो यहाँ पर छोटी छोटी चेयर्स लगा सकते हैं जिसमें कि बच्चों को भी आराम से बैठाया जा सके। तो एक कमाल की चीज होती है जो कि आसपास जाने के लिए काफी ज्यादा बेहतरीन रहेगी और साथ ही अगर आप डिलीवरी वगैरह का काम करते हैं तो इसमें अच्छे से अपना काफी सारा सामान लेकर कैरी कर सकते हैं। तो इस गैजेट के बारे में अपनी राय हमें कमेंट करके जरूर से बताएगा कि कैसा लगा है आपको ये gadget. Number 3, Manturex electric scooter. दोस्तों आसपास जाने के लिए इलेक्ट्रिक स्कूटर काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हो रखे हैं। हालांकि इंडिया में तो ये चीज़ कम देखने को मिलती है, लेकिन फॉरेन कंट्रीज़ में ये काफ़ी ज़्यादा यूज़ होते हैं। तो दोस्तों ये गैजेट भी कुछ ऐसा ही रहता है जो कि एक तरीके का ऐसा इलेक्ट्रिक स्कूटर रहेगा जो कि काफ़ी ज़्यादा लाइट वेट होता है, जिसे कि कहीं भी लेकर आप आसानी से कैरी कर सकते हैं। दोस्तों इसमें एक पावरफुल मोटर होती है जो कि इसे 20 किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड तक ले जा सकती है। साथ ही दोस्तों सिंगल चार्ज पर लगभग आप इसे 20 किलोमीटर तक की रेंज में कहीं भी ले जा पाएंगे। ये एक तरीके का फोल्डेबल स्कूटर रहता है और साथ ही दोस्तों सेल्फ बैलेंसिंग के फीचर भी यहाँ पर आपको दे रखे हैं। मान लीजिए जब आपको इसका इस्तेमाल नहीं करना है तो बस इसे आसानी से फोल्ड करिए और आप इस पे एक हाथ भी रख देते हैं तो ये अपने आप बैलेंस खुद ब खुद बना लेता है और आपके साथ साथ कहीं भी जा सकता है। तो काफी कमाल की चीज रहती है जो कि हाईटेक फीचर्स के साथ आपको मिलती है, जो कि मेरे को भी काफी इंटरेस्टिंग लगी है। Number 2, we board. दोस्तों इलेक्ट्रिक स्केट बोर्ड्स का भी लोग इस्तेमाल पर्सनल ट्रांसपोर्टेशन मीडियम के तौर पर काफ़ी करते हैं। इसके पीछे वजह यह होती है कि ये साइज में काफ़ी ज़्यादा छोटे रहते हैं, साथ ही आपको ठीक ठाक स्पीड और रेंज भी देखने को मिल जाती है। तो ये गैजेट भी कुछ ऐसा ही होता है जो कि आपको काफ़ी ज़्यादा कॉम्पैक्ट डिजाइन के साथ ऑफर किया जाता है। दोस्तों इस छोटे से बोर्ड की अगर हम टॉप स्पीड की बात करें तो ये आपकी 12 माइल पर आवर की होती है। साथ ही दोस्तों सिंगल चार्ज पर आप इसे लगभग 18 माइल्स तक की रेंज में कहीं भी ले जा सकते हैं, जो कि काफ़ी बेहतर मानी जाएगी। इसमें सब कुछ बैलेंस का खेल होता है। इसके साथ आपको एक छोटा सा रिमोट कंट्रोल देखने को मिल जाएगा जिससे कि आप इसकी डायरेक्शन को कंट्रोल कर सकते हैं। ओवरऑल ये चीज काफी ज्यादा कॉम्पैक्ट रहती है और पर्सनल ट्रांसपोर्टेशन के लिए काफी ज्यादा बेहतर मानी जा सकती है।
Number 1, Jack Rabbit mini e bike. दोस्तों सीरीज पे नंबर 1 की बात करें तो हमेशा से एक साइकिल ही होने वाली थी, क्योंकि पर्सनल ट्रांसपोर्टेशन के लिए साइकिल से बेहतर आपके लिए कुछ नहीं हो सकता। तो दोस्तों ये एकदम ऐसी बेसिक साइकिल होती है जो कि थोड़े से एडवांस फीचर्स के साथ आपको मिलती है। दोस्तों यहाँ पर आपको नॉर्मल वैसे पैडलिंग सिस्टम दे रखा होता है, लेकिन अगर आप चाहें तो इसे एक ई बाइक के तौर पर भी इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि इसमें एक पावरफुल मोटर रहेगी जो कि 20 माइल पर आवर तक की टॉप स्पीड आपको अवेलेबल कराती है। साथ ही सिंगल चार्ज पर इसे 12 माइल्स तक की रेंज में कहीं भी ले जाया जा सकता है और नॉर्मल कंडीशन में जब आप पैडल मारकर इस्तेमाल करते हैं तो कहीं भी इसे आसानी से ले जा सकते हैं। तो काफी कमाल की रहती है, जो कि साइज वाइज भी काफी ज्यादा छोटी रहेगी और आसपास जाने के लिए एकदम परफेक्ट ट्रांसपोर्टेशन मीडियम आप इसे मान के चल सकते हैं। तो कमेंट करके बताएगा कि आपको ये गैजेट कैसा लगा है। साथ ही अगर आप इसकी कीमत जानना चाहते हैं या फिर वीडियो में दिखाए गए किसी भी गैजेट की कीमत जानना चाहते हैं तो उनके लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएंगे। आज के इस वीडियो में इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलेगा और मेरे को कमेंट करके बताएगा कि आप किस तरीके की वीडियोस और देखना चाहते हैं, यानी कि टॉपिक का नाम बस आप कमेंट कर दीजिए, बाकी वीडियोस हम आपके लिए तैयार करके लाएंगे। तो नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।